अगर ऐसा कुछ भी होने वाला होता तो सबसे पहले ये जो भी टेलीकॉम कंपनियां हैं सबसे पहले अपने ऑफिशियल हैंडल पर इन चीज़ों को शेयर करती कि अनलिमिटेड कॉल बंद हो जाएगी या फिर अनलिमिटेड इंटरनेट बंद हो जाएगा या फिर जो भी अनलिमिटेड सर्विसेज हैं इनकी तरफ से वो बंद हो जाएंगी। आजकल सोशल मीडिया पर एक न्यूज़ चल रही है कि हो सकता है ये सभी unlimited plan बंद हो जाएं, चाहे वो Airtel की तरफ से हो, चाहे VI की तरफ से हो, चाहे Jio की तरफ से हो, इन सभी कंपनियों की तरफ से ये बंडल प्लान बंद कर दिए जाएं। बंडल प्लान का मतलब होता है कि जिनके अंदर आपको अनलिमिटेड कॉलिंग मिलती है, unlimited data मिलता है या फिर एक two G B one G B data मिलता है और हंड्रेड एस एम एस, यानी एक ही प्लान में आपको तीनों सर्विसेज मिलती हैं। आने वाले समय में शायद उन्हें बंद किया जा सकता है, ऐसा मैं भी कह सकता हूं, लेकिन अभी फ़िलहाल ये सब चल रही हैं। देखिए, जैसा कि हम लोग एक अनुमान लगा रहे थे कि आने वाले समय में अनलिमिटेड फाइव जी को बंद कर दिया जाएगा और अभी पिछले कुछ दिनों पहले यही चीज़ हुई है। अनलिमिटेड फाइव जी को ऑलमोस्ट तो बंद नहीं किया गया है, लेकिन अनलिमिटेड फाइव जी को इतना महंगा कर दिया गया है, उनके जो प्लान है इतने महंगे कर दिए गए हैं कि ये मान सकते हैं कि अनलिमिटेड फाइव जी बंद हो गया। और उसी प्रकार से हो सकता है कि ये सभी जो बंडल प्लान है बंद कर दिए जाएं, आने वाले टाइम में आपको अनलिमिटेड कोई भी चीज़ ना मिले। उसके लिए ट्राई ने इन सभी टेलीकॉम कंपनियों को सुझाव दिया था कि आप इस पर जरा विचार करिए। ट्राई यानी telecom regulatory authority of India, जो कि इन टेलीकॉम कंपनियों को हैंडल करती है। ट्राई जो कि एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है और वो इन सबको कंट्रोल करता है। हालांकि ट्राई ने पिछले कुछ दिनों में बहुत सारे नए रूल पास किए हैं कि जैसे कि यूजर्स को कॉलिंग में प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज कंपनियां उसको हर्जाना देंगी, चौबीस घंटे से ज़्यादा इंटरनेट नहीं बंद होना चाहिए, इस पर भी नियम लागू हुआ है और भी कई सारी चीज़ें हैं एक्स्ट्रा। इसलिए ट्राई ने इन टेलीकॉम कंपनियों को सुझाव दिया था कि आप इन बंडल प्लान्स को बंद कर दीजिए और एक नए प्लान लागू करिए या चालू करिए जिसमें यूजर्स को जो चाहे वो वो खरीद सके, चाहे वो डेटा हो, अपनी ज़रूरत के हिसाब से वो डेटा खरीद सके, अपनी ज़रूरत के हिसाब से कॉलिंग का रिचार्ज कर सके, अपनी ज़रूरत के हिसाब से एस एम एस पैक का रिचार्ज कर सके। हालांकि ये चीज़ें पहले बहुत ज़्यादा होती थी, ये सब दो हज़ार सोलह में Jio आने के बाद अनलिमिटेड कॉल वगैरह का जो फंक्शन है, जो सिस्टम है, ये उसके बाद ही शुरू हुआ था, बंडल प्लान उसके बाद ही शुरू हुए थे। इस चीज़ पर इन टेलीकॉम कंपनियों ने एक रिपोर्ट सबमिट करी है और ट्राई को ये बताया है कि हमने इन प्लान को इस तरीके से डिजाइन किया है कि जो कि यूजर के लिए यूजर फ्रेंडली है और यूजर को समझ आ रहे हैं और यूजर के लिए बहुत आसान है। और इन्होंने इसमें एक बेसिक सबसे इम्पॉर्टेंट रीजन दिया है ट्राई को यूजर का कि ये यूजर को बिल्कुल समझ इसलिए आ रहे हैं कि इनमें कोई हिडन चार्ज नहीं दिख रहा है। यूजर को पहले ही पता चल जाता है कि इस प्लान के अंडर में यूजर को क्या मिलने वाला है, कितना मिलने वाला है, अनलिमिटेड मिलेगा, लिमिटेड मिलेगा, क्या चीज़ें कितनी लिमिट में मिलने वाली हैं या फिर अनलिमिटेड मिलने वाली हैं, सब चीज़ें यूजर को इन फ्रंट शो हो जाती हैं और इससे यूजर के लिए इसका इंटरफेस यानी इसको समझना बहुत आसान है। और ट्राई ने यहाँ पर एक रिपोर्ट भी सबमिट करी है और उसमें बताया है कि ट्राई यानी telecom regulatory authority of India ने Jio से एक सर्वे कराया था। तो बेसिकली सबसे ज़्यादा यूजर आज के टाइम में Jio के पास हैं। Jio के पास ऑलमोस्ट चालीस परसेंट यूजर अभी भी बचे हुए हैं, तो मार्केट का सबसे बड़ा यूजर बेस Jio के पास है। ट्राई ने Jio से एक सर्वे कराया था और जिसमें ये पता किया था कि यूजर क्या चाहते हैं एक्चुअल में, और Jio ने जो ट्राई को रिपोर्ट सबमिट करी है उसमें बताया है कि इक्यानवे परसेंट यूजर इस सर्वे में ये बता रहे हैं कि अभी जो करंट प्लान चल रहे हैं वो उनके लिए अफोर्डेबल प्लान है और बहुत अच्छे प्लान है, समझने में उनको काफ़ी सहायता मिलती है, काफ़ी इजी प्लान है समझने के लिए और अफोर्डेबल प्लान तो है ही है। और दूसरी रिपोर्ट Jio की कहती है कि तिरानवे परसेंट यूजर भी इससे बहुत ज़्यादा खुश हैं क्योंकि ये प्लान उनको समझने के लिए बहुत अच्छी तरह से डिज़ाइन किए गए हैं, इनमें कुछ भी हिडन चार्ज नहीं डाला गया है और ये यूजर को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। यूजर इन्हीं के साथ जुड़ के रहना चाहते हैं, उनको अनलिमिटेड चीज़ें ही चाहिए। अब फिलहाल अभी तक ऐसी कोई भी रिपोर्ट नहीं सबमिट करी गई है जिसमें कि ये क्लियर बताया गया हो कि इस समय से लेकर ये सारे अनलिमिटेड कॉल या फिर बंडल प्लान जो भी हैं वो बंद कर दिए जाएंगे और ये किसी भी टेलीकॉम कंपनी की तरफ से अभी तक कोई भी अनाउंसमेंट नहीं करी गई है, ना तो Jio की तरफ से, ना Airtel की तरफ से, ना ही V I की तरफ से। B S N L की बात क्या करें क्योंकि B S N L government company है, आजकल वो बहुत बूस्ट पे बूस्ट ले रही है, लेकिन नेटवर्क के मामले में अभी भी B S N L बहुत ज़्यादा नीचे है, तो B S N L को थोड़ा हटाते हैं साइड में। जो भी unlimited plan मिल रहे हैं इन प्राइवेट कंपनियों के साथ में वो आपको मिलते रहेंगे। अभी तक ऐसा कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है कि इन unlimited plan को बंद कर दिया जाएगा। अगर ऐसी कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको सबसे पहले ज़रूर बताऊंगा। तो आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं कोई अगला वीडियो लेकर, तब तक के लिए देखिए कोई पिछला वीडियो।